हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका प्रियंका Learning Classes में। बीपीएससी, बिहार सीसी, बिहार दरोगा, सीडीपीओ अन्य एग्जाम को ध्यान में रखते हुए अप्रैल करंट अफेयर की सीरीज चलाई जा रही है। इसके अंतर्गत हम लोग एक से लेके पाँच अप्रैल तक के क्वेश्चन देखेंगे, ताकि कोई भी एग्जाम हो तो आपका करंट अफेयर से क्वेश्चन ना छूटे और एग्जाम में अच्छा स्कोर आ सके। तो चलिए हम लोग देखते हैं अप्रैल के करंट अफेयर। तो पहला हम लोग देखते हैं एक अप्रैल के क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन है, हाल ही में भारत और किस देश के बीच संयुक्त सैन्य अभ्यास ब्रज प्रहार का आयोजन किया गया? तो इसका आंसर होगा अमेरिका, जो कि हिमाचल प्रदेश में किया गया। भारत और अमेरिका के बीच सैन्य अभ्यास कौन-कौन होता है? तो ब्रज प्रहार, कोप इंडिया, युद्ध अभ्यास। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं अमेरिका से रिलेटेड छियालीसवीं राष्ट्रपति कौन बने? तो जो बाइडन बने, उपराष्ट्रपति कमला हैरिस बने। और जीके वाला पोर्शन देखते हैं, मिशिगन जो पांच झीलों है उसमें पूरे तरीके से यूएसए में स्थित है। अब हम लोग देखते हैं फ्रांस की और भारत के बीच कौन सी एक्सरसाइज होती है? तो फ्रांस में शक्ति, वरुण और गरुड़ शक्ति। चीन और भारत के बीच हैंड इन हैंड और ब्रिटेन के बीच अजय वॉरियर का युद्धाभ्यास होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में महाराजा छत्रसाल कन्वेंशन सेंटर का उद्घाटन कहाँ किया गया? तो खजुराहो एमपी में किया गया। ये मुख्यमंत्री शिवराज शिवराज चौहान और प्रहलाद सिंह पटेल के द्वारा किया गया, जो कि संस्कृति मंत्रालय है। अब हम लोग छत्रसाल के बारे में देखें तो ये मुगल शासक को हराकर बुंदेलखंड में अपना राज बुंदेलखंड में स्थापित किया था। नेक्स्ट हम लोग फैक्ट देखते हैं, उन्नीस सौ छियासी में यूनेस्को के द्वारा प्रथम स्थल जो शामिल किया गया था, चंदेल शासकों द्वारा बनवाया गया था ये खजुर। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं उन्नीस सौ नवासी में सांची स्तूप यूनेस्को में शामिल हुआ। 2003 में भीमबेटका को शामिल किया गया यूनेस्को में। 1976 में खजुराहो महोत्सव की शुरुआत की गई। नेक्स्ट देखते हैं, होशंगाबाद का नाम बदलकर नर्मदापुरम करने की घोषणा की गई। नेक्स्ट है, हाल ही में डीआरडीओ ने किस एंटी सैटेलाइट मिसाइल का सफलतापूर्वक परीक्षण किया है? तो मिशन शक्ति मिसाइल। नेक्स्ट हम लोग डीआरडीओ के बारे में जानें तो उन्नीस सौ अंठावन में इसकी स्थापना हुई। इसकी हेडक्वार्टर नई दिल्ली है। अध्यक्ष जी सतीश रेड्डी है। डीआरडीओ ने हाल ही में एम्बुलेंस बाइक सीआरपीएफ जवानों के लिए जारी किया, जिसका नाम रक्षिता है। नेक्स्ट है, हाल ही में किस बैंक ने विश्व विकास रिपोर्ट 2021 जारी की है? तो विश्व बैंक। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष द्वारा International Monetary Fund economic outlook जारी किया जाता है। द वर्ल्ड बैंक उन्नीस सौ चौरानवे चौवालीस में स्थापना, संचालन 1945, हेडक्वार्टर वाशिंगटन डीसी।
ईज ऑफ़ डूइंग बिज़नेस में इंडिया की रैंक तिरसठ है, टॉप पर न्यूजीलैंड। नेक्स्ट है डब्ल्यू डब्ल्यू ई द्वारा किस भारतीय पहलवान को hall hall of the fame दो हज़ार इक्कीस में शामिल किया गया है? तो महाबली खली को। डब्ल्यू डब्ल्यू ई की स्थापना उन्नीस सौ तिरपन में हेडक्वार्टर यूएसए है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में आनंदम सेंटर फॉर हैप्पीनेस का उद्घाटन किस स्थान पर किया गया है? तो I am Jammu. उद्घाटन रमेश पोखरियाल निशंक द्वारा। उद्देश्य स्टूडेंट को तनाव मुक्त बनाया जा सके। उपराज्यपाल मनोज सिन्हा है। रेलवे पुल चेनाब नदी पर विश्व का सबसे ऊँचा पुल बनाया जा रहा है। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं, जम्मू के गुलबर्ग में भारत का पहला इग्नू कैफे स्थापित किया गया। नेक्स्ट है, नासा के सिक्योरिटीज रोवर ने किस ग्रह के ऊपर गुजरने वाली पृथ्वी जैसे बादलों की आश्चर्यजनक वीडियो भेजी? तो मंगल। नासा का रोवर का नाम परसिवरेंस है और इसकी स्थापना उन्नीस सौ अंठावन में हुई थी। हेडक्वार्टर वाशिंगटन डीसी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, residential hockey centre of excellence कहाँ स्थापित किया जाएगा? तो लखनऊ में। लखनऊ रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह का निर्वाचन क्षेत्र है। इसे नवाबों का शहर भी कहा जाता है। चार बाग रेलवे स्टेशन से भारत का पहला हेल्थ एटीएम लॉन्च किया गया था। गंगा के किनारे स्थित सबसे बड़ा शहर कानपुर है, जहाँ भारत का पहला लेदर पार्क स्थापित किया गया। झांसी स्ट्रॉबेरी फेस्टिवल का आयोजन किया गया। मथुरा में भारत की भारत का हाथी हॉस्पिटल स्थापित है। सहारनपुर में भारत का पहला मार्क्स एटीएम लॉन्च किया गया। मेरठ में भारत का पहला डॉग मेमोरियल स्थापित किया गया। नीति आयोग द्वारा आकांक्षी जिलों में लिस्ट जारी की गई, जिसमें यूपी का श्रावस्ती जिला टॉप पर है। नेक्स्ट है, फिल्म फेयर अवार्ड 2021 में बेस्ट अभिनेत्री का अवार्ड किसने जीता? तापसी पन्नू ने जीता थप्पड़ के लिए। निर्देशक अनुभव सिन्हा है। इसकी शुरुआत फिल्म फेयर अवार्ड की शुरुआत उन्नीस सौ चौवन में हुई थी। छियासठवें फिल्म फेयर अवार्ड है। पैंसठवीं में आलिया भट्ट बनी थी बेस्ट एक्टर गली बॉय के लिए। Kangana Ranaut national film award जीती है चार बार। मणिकर्णिका के लिए मिला इस बार और पंगा के लिए। नेक्स्ट है, फिल्म फेयर अवार्ड 2021 में बेस्ट अभिनेता का अवार्ड किसने जीता? तो इरफान खान ने जीता best actor Manoj Bajpayee NFA के लिए national film award. Next question है, हाल ही में एग्जाम वॉरियर्स का नया संस्करण किसके द्वारा लॉन्च किया गया? तो नरेंद्र मोदी। पिछले वर्ष केंद्रीय मंत्री थावर चंद गहलोत द्वारा लॉन्च किया गया था। नेक्स्ट है, सरस्वती सम्मान 2020 से किसे सम्मानित किया गया? तो डॉक्टर शरण कुमार लिवाले सनातन के लिए पुरस्कार में पंद्रह लाख रुपए और एक प्रशस्ति पत्र और एक पट्टिका है। के के बिरला फाउंडेशन के द्वारा उन्नीस सौ इक्यानवे में स्थापित सरस्वती सम्मान को देश में सबसे प्रतिष्ठित और सर्वोच्च साहित्य पुरस्कार के रूप में मान्यता प्राप्त है। नेक्स्ट देखते हैं, उन्नीस सौ इक्यानवे के पहले विजेता हरिवंश राय बच्चन है और उन्नीस दो हज़ार उन्नीस के उन्नीस उनतीसवां वासुदेव मोई है चेकबुक के लिए। ब्यास 2020 का सम्मान शरद पगारे को मिला पाटलिपुत्र के समग्र के लिए। दो हज़ार उन्नीस में नासिरा शर्मा को मिला कागज का नाव।
अब हम लोग दो अप्रैल के करंट अफेयर देखते हैं। तो पहला क्वेश्चन है, केंद्र सरकार ने नए वाहनों की खरीद से पहले पुराने वाहनों के स्क्रैप सर्टिफिकेट जमा करने पर कितने प्रतिशत का छूट प्रस्ताव रखा है? तो पच्चीस प्रतिशत। स्क्रैप व्हीकल पॉलिसी बजट में उल्लेख है। बीस साल से अधिक वाहनों के लिए है, पंद्रह साल के वाहनों के लिए नष्ट किया जाएगा। नए गाड़ी के खरीद पर चार से छः परसेंट इसमें छूट दी जाएगी। स्क्रैप सर्टिफिकेट दिखाने पर पाँच परसेंट की छूट। इक्यावन लाख हल्की मोटर वाहन बीस से अधिक पुराने वर्ष के हैं। चौंतीस से पंद्रह साल से अधिक पुराने हैं। पुराने वाहन दस से बारह प्रतिशत प्रदूषण फैलाते हैं। इस पॉलिसी से कच्चे माल की जरूरत पूरा हो सकेगी और तीन दशमलव सत्तर लाख लोगों को रोजगार मिलेगा। इससे राजस्व वृद्धि तीस से चालीस करोड़ प्राप्त होंगे। लागू एक अक्टूबर 2021 से लागू है। एक अप्रैल 2022 से पंद्रह साल से अधिक को नष्ट नष्ट किया जाएगा। पंद्रह साल से अधिक के गाड़ी को दो हज़ार तेईस में हेवी कमर्शियल के लिए फिटनेस टेस्ट कंपलसरी हो जाएगा। 2024 में एक जून 2024 से फिटनेस टेस्ट कंपलसरी किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश सरकार की घोषणा के अनुसार किस वर्ष तक यूपी में हर एक के पास अपना घर होगा? तो 2022। प्रधानमंत्री आवास योजना 2016 में किया गया। इससे पहले इंदिरा आवास नाम था। 2022 तक भारत में सभी नागरिक का खुद का घर होगा। यूपी में Pilibhit Dudhwa national park tiger reserve है। पीलीभीत टाइगर की संख्या दोगुना करने के लिए टी इंटू टू अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार से नवाजा गया था। लोकसभा के 80 सीट है, राज्यसभा के 31। यूपी बहराइच में प्रधानमंत्री मोदी ने महाराजा सुहेल देव स्मारक शिलान्यास किया। सभी जमीनों को मिलेगा 16 अंक का यूनिकोड। यूपी सरकार ने किसानों के लिए किसान कल्याण मिशन शुरू किया है। यूपी सरकार ने भूमि विवाद खत्म करने के लिए विरासत विरासत योजना शुरू की है। प्रधानमंत्री मोदी ने आगरा मेट्रो रेल परियोजना निर्माण का उद्घाटन किया। हाल ही में उत्कल दिवस या उड़ीसा दिवस कब मनाया गया? एक अप्रैल को मनाया गया। यह छियासीवां दिवस था। ब्रिटिश शासन के तहत उड़ीसा बंगाल प्रेसिडेंसी का हिस्सा था, जिसमें वर्तमान के बिहार, पश्चिम बंगाल और उड़ीसा शामिल थे। राज्य को मूल रूप से उड़ीसा कहा जाता था, लेकिन लोकसभा में इनका नाम बदलकर उड़ीसा करने के लिए मार्च 2011 में उड़ीसा विधेयक और संविधान विधेयक एक सौ तेरहवां संशोधन पारित किया गया। इसकी राजधानी भुवनेश्वर है, जो कलिंगा स्टेडियम है। आईएसओ इंटरनेशनल सोलर ऑर्गेनाइजेशन ने सर्टिफिकेट प्राप्त करने वाला भारत का पहला शहर। भारत का पहला फायर पार्क स्थापित किया गया और कोविड वॉरियर मेमोरियल बनाया गया। राउरकेला में भारत का सबसे बड़ा हॉकी स्टेडियम बनाया जाएगा। भितरकनिका सिमलीपाल नेशनल पार्क यहाँ स्थित है।
भितरकनिका को सफ़ेद मगरमच्छ के लिए चर्चा में था और सिमलीपाल नेशनल पार्क आग लगने के कारण चर्चा में था। नेक्स्ट है, हाल ही में यूएस ने किस देश के साथ सभी व्यापारिक संबंधों को निलंबित किया है? तो म्यांमार। अमेरिका ने म्यांमार के साथ 2013 में आंग सान सू की की उनकी पार्टी में 2012 के चुनाव के दौरान शानदार जीत के साथ व्यापार संबंधों की शुरुआत की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, म्यांमार में लोकतंत्र पर हमला देखते हुए कई देशों द्वारा म्यांमार के साथ व्यापारिक संबंध निलंबित निलंबित किए जा रहे हैं। भारत की चार राज्यों जो म्यांमार से मिलती है, अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर और मिजोरम। अराकयोमा पर्वत अंतर्राष्ट्रीय सीमा बनाती है, सर्वोच्च चोटी विक्टोरिया है। गोल्डन ट्रायंगल थाओस, लाओस और म्यांमार है। राजधानी नाइपेडो है। करेंसी क्यात है। नेक्स्ट है, हाल ही में किस देश में ज्वालामुखी में 900 वर्षों के बाद विस्फोट हुआ? तो आइसलैंड। ज्वालामुखी तीन प्रकार के होते हैं, सक्रिय, सुसुप्त, मुक्त, मृत, शांत। माउंट फेंका फ्लस ज्वालामुखी फटने की वजह से 1640 फीट ऊँची लावे की आकृति बन गई है। इस ज्वालामुखी ने पिछले चार दिनों में एक करोड़ वर्ग फीट लावा उगला है। कई बार तो लावे की फव्वारा 300 फीट की ऊंचाई तक जा रहा है। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं आइसलैंड की राजधानी रेकजाविक है, करेंसी कुनाल है। और ग्लोबल पीस 2020 में भारत का रैंक एक सौ उनचालीस रैंक था और आइसलैंड सबसे शांति वाला टॉप पे रहा था देश में। हम लोग इंडोनेशिया के बारे में बात करें, इंडोनेशिया माउंट मेराको सक्रिय ज्वालामुखी है, इक्वाडोर में सेगे ज्वालामुखी है। आइसलैंड डेनमार्क में प्रभावित लोगों के लिए वन करोड़ बैंड जारी किया गया डेनिश रेड सोसाइटी के द्वारा। नेक्स्ट है, इक्यावनवें दादा साहब फाल्के अवार्ड किससे सम्मानित किया जाएगा? तो रजनीकांत। दादा साहब फाल्के पुरस्कार भारत सरकार की ओर से दिया जाने वाला एक वार्षिक पुरस्कार है जो किसी व्यक्ति विशेष को भारतीय सिनेमा में उसके आजीवन योगदान के लिए दिया जाता है। इस पुरस्कार का प्रारंभ दादा साहब फाल्के के जन्म शताब्दी उन्नीस सौ उनहत्तर से हुआ। 2019 में दादा साहब फाल्के अवार्ड से सम्मानित रजनीकांत है। 2018 में दादा साहब फाल्के अवार्ड अमिताभ बच्चन को, 2017 में विनोद खन्ना को मिला था। नेक्स्ट है, यूएनए जलवायु परिवर्तन शिखर सम्मेलन कोप 26 का आयोजित कहाँ किया जाएगा? तो ग्लासगो में। यह स्कॉटलैंड का शहर है। इसकी राजधानी एडिनबर्ग है। करेंसी पाउंड स्टर्लिंग है। हाइड्रोजन डबल डेकर बसेज यहाँ है चलाया गया और विश्व की पहली स्कॉटलैंड में जारी की गई थी। विश्व की पहली hydrogen double decker bus Scotland में जारी किया गया। मैड्रिड में कॉप ट्वेंटी फाइव हुआ, स्पेन की राजधानी चिली में, चिली की अध्यक्षता में, और पोलैंड में कॉप ट्वेंटी फोर की हुई और पेरिस में कॉप ट्वेंटी वन दो हज़ार पंद्रह में यहीं पर इंटरनेशनल सोलर अलायंस की स्थापना की बात कही गई, पहली बार आया और भारत और फ्रांस की पहल पर। हेडक्वार्टर है इसका गुरुग्राम हरियाणा में।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्कूल ऑफ लॉर्ड रामक नामक दुनिया का पहला आभासी पाठशाला कहाँ शुरू हुई? तो वाराणसी। बी एच यू उन्नीस सौ सोलह में पंडित मदन मोहन मालवीय द्वारा स्थापना। गोरखपुर शहीद अशफाक उल्लाह खां पार्क की स्थापना का उद्घाटन। श्रावस्ती में नीति आयोग द्वारा आकांक्षी जिलों के टॉप पर है। Lucknow residential hockey centre of alliance की स्थापना की जाएगी। लक्ष्मण की मूर्ति एक सौ इक्यावन फीट की स्थापना भी की जाएगी लखनऊ में। नेक्स्ट, हाल ही में आईपीएल की टीम ने कैपिटल्स ने किस खिलाड़ी को टीम कप्तान नियुक्त किया है? तो ऋषभ पंत। इससे पहले नाम डेयर डेविल था। J S W Jindal South West Steel का ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया था। आईसीसी में जनवरी के लिए अवार्ड जीता और फरवरी में player of award Ravichandran Ashwin को मिला। क्रिस मॉरिस साउथ अफ्रीका के क्रिकेट सोलह दशमलव पच्चीस करोड़ में खरीदा गया, राजस्थान के लिए खेलेंगे, राजस्थान रॉयल्स के लिए। नेक्स्ट, हाल ही में किस देश ने ballistic missile Shaheen A one की सफल परीक्षण किया गया? तो पाकिस्तान। पाकिस्तान ने शाहीन ए वन की नामक परमाणु सक्षम सतह से सतह पर मार करने वाली बैलिस्टिक मिसाइल का सफलतापूर्वक परीक्षण किया। इस मिसाइल में 900 किलोमीटर की रेंज है। फरवरी में पाकिस्तान में ने परमाणु क्षमता वाली सतह से सतह मार करने वाली बैलिस्टिक मिसाइल का सफल परीक्षण किया था, जो 290 किलोमीटर तक लक्ष्य पर प्रहार कर सकती है। सौर ऊर्जा से संचालित विश्व की पहली संसद पाकिस्तान में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अट्ठाईसवां हुनर हाट दो हज़ार इक्कीस कहाँ आयोजित हुआ? तो गोवा में। कारीगरों और शिल्पकारों के स्वदेशी उत्पादों के हुनर हाट में अट्ठाईसवें संस्करण का आयोजन गोवा के पणजी में कला अकादमी में किया जा रहा है। इस इवेंट में 26 मार्च से शुरू किया गया था और 4 अप्रैल 2021 तक चलेगा। इसकी थीम वोकल फॉर लोकल है। गोवा मांडवी नदी पर बसा है। यहाँ सलीम अली वर्ल्ड सेंचुरी गोवा में है। सलीम अली नेशनल पार्क जम्मू में है, ध्यान रखेंगे। भारत का पहला बालू टिब्बा पार्क गोवा में स्थापित किया जाना है। नेक्स्ट है, तीन अप्रैल के करंट अफेयर देखते हैं। पहला है, हाल ही में सूरत में हजीरा बंदरगाह और द्वीप द्वीप को जोड़ने वाली एक नई क्रूज सेवा का शुभारंभ किसने किया? तो मनसुख मंडाविया। इकतीस मार्च 2021 को केंद्रीय बंदरगाह, नौवहन और जलमार्ग मंत्री स्वतंत्र प्रभार मनसुख मंडाविया ने सूरत में हजीरा बंदरगाह और द्वीप द्वीप को जोड़ने वाली एक नई क्रूज सेवा शुरू की। 300 यात्री क्षमता वाले क्रूज जहाज में 16 केबिन होंगे। यह सप्ताह के दौरान दो राउंड यात्राएँ करेगा। अक्टूबर 2020 में भावनगर जिले में हजीरा, सूरत और घोंघा को जोड़ने वाली एक रोबैक्स नौका सेवा शुरू की गई थी। नेक्स्ट फैक्ट देखते हैं, 300 यात्री क्षमता वाले क्रूज जहाज में 16 केबिन होंगे। यह सप्ताह के दौरान दो राउंड यात्रा करेगी। अक्टूबर 2020 में भावनगर जिले में हजीरा, सूरत और घोंघा को जोड़ने वाली एक रोबैक्स नौका शुरू की गई थी। सूरत के बारे में देखें तो ये ताप्ती नदी पे है, जो कि मध्य प्रदेश में है। इसका उद्गम बैतूल की पहाड़ी से होता है। यह नर्मदा नदी के समानांतर खंभात की खाड़ी में गिर जाती है। ताप्ती नदी उकाई परियोजना है। गुजरात गांधीनगर राजधानी है। सुरेंद्र नगर भारत का पहला सिल्क प्रोसेसिंग प्लांट स्थापित किया गया।
केवीआईसी द्वारा खादी ग्राम उद्योग द्वारा। भावनगर भारत का पहला समुद्री संग्रहालय स्थापित किया गया। जूनागढ़ गिरनार की पहाड़ी विश्व का सबसे लंबा रोपवे स्थापित किया गया। उद्घाटन नरेंद्र मोदी द्वारा। महिसागर भारत का पहला डायनासोर संग्रहालय स्थापित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, किस राज्य सरकार ने बसों में महिलाओं के लिए मुफ्त यात्रा की घोषणा की है? तो पंजाब सरकारी बस में। पंजाब चंडीगढ़ राजधानी है। मुख्यमंत्री कैप्टन अमरिंदर सिंह, राज्यपाल बीपी सिंह बदनौर। पाँच नदियों का संगम है। गोल्डन टेम्पल अमृतसर में है। बाघा बॉर्डर लुधियाना में कुत्ते के लिए पहला ब्लड बैंक स्थापित किया गया है। तीन कृषि बिल पास करने वाला भारत का पहला राज्य पंजाब है। नेक्स्ट है, दो हरित ऊर्जा कुशल शहर बनाने वाला देश का पहला राज्य कौन सा है? तो बिहार। बिहार देश का पहला राज्य होगा जहां दो महत्वपूर्ण शहरों को 24 घंटों के हरित ऊर्जा की आपूर्ति होगी। राजगीर और बोधगया को पूर्ण रूप से हरित ऊर्जा कुशल शहर बनाया गया। नालंदा में उत्तर भारत का पहला ग्लास ब्रिज स्थापित किया गया है। बिहार को डिजिटल इंडिया अवार्ड से सम्मानित किया गया। इथेनॉल पॉलिसी लागू करने वाला बिहार पहला राज्य है। नेक्स्ट है, भारत ने पहली बार किस दक्षिणी अमेरिकी देश से कच्चा तेल खरीदा? तो गुआना। ओपेक तेल की कीमतों की वृद्धि करने वाला फैसला किया। पहला इराक, दूसरा अमेरिका, तीसरा नाइजीरिया, चौथा सऊदी अरब। नेक्स्ट है, भारत सरकार सऊदी अरब समेत अन्य महत्वपूर्ण देशों मध्य पूर्व देश से कच्चे तेल की निर्भरता घटाने की कोशिश कर रही है। भारत ने पहली बार दक्षिणी अमेरिकी देश गुयाना से कच्चा तेल खरीदा है। भारत कच्चे तेल का दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा आयातक है। पहला अमेरिका और दूसरा चीन है। गुयाना से HPCL Mittal energy limited द्वारा कच्चा तेल खरीदा गया। गुयाना साउथ अमेरिका, जिसे पक्षियों का महाद्वीप भी कहा जाता है, सर्वोच्च श्रृंखला एंडीज है। पर्वत श्रृंखला नॉर्थ अमेरिका का नॉर्थ अमेरिका का रॉकीज पर्वत श्रृंखला है। चिली और इक्वाडोर ब्राजील सीमा से नहीं लगती है, ध्यान रखेंगे। वेनेजुएला में 10 लाख का नोट जारी किया गया, विश्व का पहला देश। नेक्स्ट है, हाल ही में बहरीन ग्रैंड प्रिक्स 2021 किसने जीता? तो लुइस हैमिल्टन। मर्सिडीज के ड्राइवर हैं, इंग्लैंड से हैं। मैक्स वेस्टापेन रेड बुल के ड्राइवर। वाल्टेरी बोटास ये मर्सिडीज के बहरीन के मनामा से की राजधानी है। Currency Bahrain dinar. Next question है, डब्ल्यू एफ द्वारा जारी जेंडर गैप इंडेक्स 2021 में कौन सा देश टॉप पर रहा? तो आइसलैंड। वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम द्वारा ग्लोबल जेंडर गैप रिपोर्ट 2021 में एक सौ छप्पन देशों के बीच भारत 140 स्थानों पर 28 पायदान खिसक गया है। 2020 में एक सौ तिरपन देशों में एक सौ बारहवें स्थान पर था। रिपोर्ट में अफगानिस्तान सबसे खराब प्रदर्शन करने वाला देश है। भारत दक्षिण एशिया का तीसरा सबसे खराब प्रदर्शन करने वाला देश बन गया। आइसलैंड ने बारहवीं बार दुनिया में सबसे अधिक लिंग समान देश के रूप में सूचकांक में शीर्ष स्थान हासिल किया। नॉर्वे एचडीआई में एक सौ इकतीस रैंक प्राप्त किया।
सॉरी नॉर्वे एचडीआई में टॉप पे है और 131 में स्थान भारत प्राप्त किया। डेनमार्क करप्शन इंडेक्स में टॉप पर है, भारत छियासवें स्थान पे है। नेक्स्ट है, हाल ही में चर्चित रूपपुर परमाणु ऊर्जा संयंत्र किस देश में स्थित है? तो बांग्लादेश के पाबना ज़िले में। गंगा नदी जब पश्चिम से बहकर बांग्लादेश में प्रवेश करती है तो पद्मा कहलाती है। पूर्वी शाखा गंगा नदी जमुना कहलाती है। संयुक्त धारा मेघना कहलाती है। रूपपुर परमाणु ऊर्जा संयंत्र बांग्लादेश के पाबना ज़िले में स्थित है। निर्माणाधीन परमाणु ऊर्जा संयंत्र दो दशमलव चार गीगावाट विद्युत है। यह बांग्लादेश का पहला परमाणु ऊर्जा संयंत्र होगा। इसका निर्माण पद्मा नदी के किनारे पर किया जा रहा है, जो गंगा के एक जल वितरिका है। समाचार में क्यों है? तो हाल ही में भारत ने बांग्लादेश के साथ समझौता किया, जहाँ भारतीय कंपनियाँ बांग्लादेश रूपपुर ऊर्जा संयंत्र की ट्रांसमिशन लाइनों को विकास करेगी। दो हज़ार बाईस में, दो हज़ार चौबीस में बाईस सौ, बारह सौ यूनिट के। बांग्लादेश ट्रांसजेंडर न्यूज़ एंकर है तस्नुबा शिरीर। नेक्स्ट है, किस बैंक ने संपर्क रहित रुपए कार्ड का लॉन्च करने की घोषणा की है? तो यूनियन बैंक। इसकी स्थापना उन्नीस सौ उन्नीस में हेडक्वार्टर मुंबई, एमडी श्री राजकिरण रॉय है। संपर्क रहित रुपए कार्ड की योजना बनाई। एचडीएफसी बैंक सातवीं बार भारत का मोस्ट वैल्यूएबल वैल्यूएबल ब्रांड बन गया है। ICICI bank cardless cash withdraw सुविधा शुरू की। कोटक महिंद्रा बैंक केवाईसी की सुविधा देने वाला भारत का पहला नो योर फैसिलिटी बैंक प्रदान करने वाला बैंक बन गया है। नेक्स्ट है, पाक जलडमरू मध्य के तौर पर पार करने वाली दुनिया की दूसरी लड़की कौन बन गई है? श्यामला गोली। पाक जलडमरू भारत और श्रीलंका के मध्य है, तीस किलोमीटर की दूरी पर है। ये तेरह घंटों में कंप्लीट किया। नेक्स्ट फैक्ट हम लोग देखते हैं, बुला चौधरी के बाद यह इस मुकाम को हासिल करने वाली दूसरी भारतीय महिला बन गई है। पहली आरती शाह थी जो ब्रिटेन और फ्रांस के बीच इंग्लिश चैनल चौंतीस किलोमीटर तौर पर पार करने वाली महिला थी और पुरुष में मिहिर सेन। विराट चंद्र अफ्रीका के माउंट किलिमंजारो इस पर फतह करने वाले बन गए हैं, जो सबसे कम उम्र के युवा हैं। नेक्स्ट है, गर्भपात का सामना करने वाले श्रमिकों को पेड पेड लीव देने वाला दुनिया का दूसरा देश कौन बन गया है? तो न्यूजीलैंड। दूसरा पहला भारत। न्यूजीलैंड वेलिंगटन इसकी राजधानी है। Currency dollar. PM Jacinda Ardern है। न्यूजीलैंड कैबिनेट में भारतीय मूल की शामिल होने वाली पहली महिला प्रियंका राधाकृष्णन है। न्यूजीलैंड के मध्य कुर्क जल जल मध्य मरुमध्य है। विश्व की आठवीं महाद्वीप जीलैंडिया है। आईसीसी वुमेन कप 2022 न्यूजीलैंड द्वारा होस्ट किया जाएगा। गाने के लिए गर्ल सॉन्ग को चुना गया है। अब हम लोग चार अप्रैल के करंट अफेयर देखते हैं, जिसमें पहला क्वेश्चन है, अप्रैल 2021 में किस देश के विदेशी श्रमिकों के वीज़ा श्रमिकों के वीज़ा विशेष रूप से एच वन बी वीज़ा पर प्रतिबंध की अवधि समाप्त हो गई है? तो यूएसए।
विदेशी श्रमिकों के वीज़ा, विशेष रूप से एच वन बी पर अमेरिकी प्रतिबंध समाप्त हो गया है। अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन ने अपने पूर्ववर्ती डोनाल्ड ट्रंप के द्वारा जारी प्रतिबंध अधिसूचना को समाप्त करने की अनुमति दी है। इसकी वैधता इकतीस मार्च दो हज़ार इक्कीस को समाप्त हो गई थी। पूर्व राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने जून 2020 में एक घोषणा जारी की थी, जिसमें एच वन बी सहित कई अस्थायी और गैर अप्रवासी वीज़ा श्रेणियों को आवेदकों का प्रवेश निलंबित कर दिया गया था। नेक्स्ट है, यूएस और मैक्सिको के बीच अंतर्राष्ट्रीय सीमा नदी रियो ग्रांडे है, गल्फ ऑफ मैक्सिको में गिरती है। यूएस और कनाडा के बीच सेंट लॉरेंस नदी है। अल सल्वाडोर जो मध्य अमेरिका में है, डब्ल्यू एच ओ द्वारा मलेरिया मुक्त घोषित किया गया। अलास्का, अमेरिका और चाइना के उच्च स्तरीय बैठक का आयोजन किया गया। नेक्स्ट है, हाल ही में किस देश ने जानवरों के लिए दुनिया का पहला कोविड नाइन्टीन वैक्सीन पंजीकृत किया है? तो रूस, जिसका नाम है कोवैक्सीकॉव। इंसानों के लिए वैक्सीन किया है स्पुतनिक फाइव। रूस एशिया और यूरोप महाद्वीप में स्थित है। रूस को मास्को इसकी है, इसकी यूरोप में है और एशिया में साइबेरिया है। ग्लोबल ट्रैफिक इंडेक्स 2020 में टॉप पर रही मास्को। राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन है। इसकी संसद का नाम ड्यूमा है। यूरोप की सबसे लंबी नदी वोल्गा है। पश्चिम रूस से निकलती है जो कैस्पियन सागर में मिल जाती है। काला सागर दुनिया का सबसे गहरा सागर है। रूस के द्वारा अंडर वाटर टेलीस्कोप लॉन्च किया गया। इंदिरा एवा इंदिरा एक्सरसाइज भारत के साथ है। नेक्स्ट है, भारतीय सेना किस देश में बहुराष्ट्रीय सैन्य अभ्यास अर्थात सातिर अग्रसेना दो हज़ार इक्कीस में भाग लेगी? तो बांग्लादेश। बंगबंधु शेख मुजीबुर रहमान के जन्म शताब्दी के उपलक्ष्य में 4 अप्रैल 2021 को 9 दिनों का अभ्यास शुरू होगा, जो स्वतंत्रता के गौरवशाली 50 वर्ष का प्रतीक होगा, जिसका थीम है Roberts peace keeping operation. Gandhi Shanti पुरस्कार 2020 का पुरस्कार से सम्मानित बंगबंधु शेख मुजीबुर रहमान है। उन्नीस सौ इकहत्तर में भारत और पाकिस्तान के बाद नए राष्ट्र का उदय हुआ था, बांग्लादेश। नेक्स्ट है, हाल ही में किसने light weight bullet proof jacket विकसित की है? तो डीआरडीओ ने। डीआरडीओ के बावन लैब संचालित है। ये नौ के जी का है। डीआरडीओ का मोटो है मानस मनस मूल विज्ञानम। डीआरडीओ के द्वारा दुनिया की पहली universal bullet proof jacket Shakti बनाया गया। रक्षिता सिर्फ सीआरपीएफ के हेल्प के लिए बाइक है। नेक्स्ट है, किस राज्य सरकार ने महेंद्रगिरी को राज्य के दूसरे बायोस्फीयर रिजर्व के रूप में प्रस्तावित किया? तो उड़ीसा। पहला बायोस्फीयर रिजर्व सिमलीपाल है। महेंद्रगिरी उड़ीसा का दूसरा माउंटेन पीक है। यह भारत में कुल अठारह बायोस्फीयर है। बायोस्फीयर का प्रचलन यूनेस्को ने किया था। उन्नीसवां प्रस्तावित है महेंद्रगिरी। पहला इसमें है देवमाली कान ट्राइब, इसके लिए ये प्रसिद्ध है। नेक्स्ट है चिरंजीवी स्वास्थ्य बीमा योजना के तहत प्रत्येक परिवार में स्वास्थ्य बीमा देने वाला पहला राज्य कौन बना? तो राजस्थान। पाँच लाख कैशलेस बीमा प्रत्येक परिवार को प्रदान की गई, एक मई से लागू। क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे बड़ा राज्य राजस्थान, सबसे छोटा Goa. Jaipur world UNESCO heritage site में शामिल पिंक सिटी है। नेशनल पार्क केवलादेव रणथंभौर राष्ट्रीय उद्यान है। राजस्थान का हृदय अजमेर है। अढ़ाई दिन का झोपड़ा अजमेर है। जैव ईंधन नीति लागू करने वाला पहला राज्य राजस्थान है। भारत का पहला अंगदान मेमोरियल जयपुर है। नेक्स्ट है, पेटीएम मनी से अपना रिसर्च एंड डेवलपमेंट केंद्र खोला गया पुणे में। पेटीएम के parent parallel company parent company है one ninety seven, headquarter Noida, C L I Aga Khan palace F T I headquarter Pune में है। C L I chemical laboratory of India, F T I film and television of India Pune में इसका हेडक्वार्टर है। नेक्स्ट है, हाल ही में तीन दिवसीय आयुर्वेद पर पर्व का आयोजन कहाँ किया गया? उड़ीसा में। आयुष मंत्रालय के सहयोग से विनोबा सेवा प्रतिष्ठान बीएसपी के 26 से 28 मार्च 2021 तक भुवनेश्वर में तीन दिवसीय आयुर्वेद पर्व का सफलतापूर्वक आयोजन किया गया। यह जीवन शैली से संबंधित रोगों के लिए मुफ्त उपचार के रूप में आयुर्वेद को बढ़ावा देने के लिए आयोजित किया गया था। इस पर्व के दौरान विशेषज्ञों और शोधकर्ताओं द्वारा लगभग 25 शोध पत्र प्रस्तुत किए गए। नेक्स्ट है, हाल ही में किस राज्य ने अम्बोली को जैव विविधता विरासत स्थल में के रूप में नामित किया? तो महाराष्ट्र। सिस्तोरा प्रजाति मछली के लिए प्रसिद्ध है अम्बोली। भारत का पहला फ्लोटिंग बास्केटबॉल कोर्ट स्थापित किया गया। NSE national stock exchange, BSE Bombay stock exchange, SEBI security exchange board of India का हेडक्वार्टर मुंबई में है। सिद्धि विनायक मंदिर और गेटवे ऑफ इंडिया एशिया की पहली सौर ऊर्जा संचालित कपड़ा मिल महाराष्ट्र के परभणी जिले में शुरू की जाएगी। नेक्स्ट है, लव जिहाद को रोकने के लिए विधेयक पारित करने वाला तीसरा राज्य कौन है? तो गुजरात। पहला यूपी, दूसरा एमपी है। अब हम लोग देखते हैं लव जिहाद क्या होता है। तो विवाह के माध्यम से जबरन धार्मिक धर्मांतर खिलाफ और अधिक कठोर सजा देने के लिए गुजरात विधानसभा ने बहुमत के साथ Gujarat freedom of religion act 2021 पारित किया। विधेयक के पारित होने के साथ उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश द्वारा लव जिहाद के खिलाफ कानून के बाद गुजरात तीसरा राज्य बन गया। नेशनल पार्क गुजरात में गिर है, वसंदा है, ब्लैक बक मरीन भारत का सबसे बड़ा हार्ट हॉस्पिटल अहमदाबाद में, भारत की पहली सी सी प्लेन सर्विस अहमदाबाद में, भारत का पहला समुद्री संग्रहालय लोथल, विश्व की पहली सीएनजी पोर्ट टर्मिनल भावनगर में।
अब हम लोग पाँच अप्रैल के करंट अफेयर देखते हैं। पहला है, कौन सा देश सैंतालीसवें जी सेवन शिखर सम्मेलन दो हज़ार इक्कीस की अध्यक्षता करेगा? तो इंग्लैंड। शामिल देश सैंतालीसवें जी सेवन शिखर सम्मेलन में जी सेवन देशों के साथ भारत और दक्षिण कोरिया, ऑस्ट्रेलिया को अतिथि राष्ट्र के रूप में आमंत्रित किया। उद्देश्य वैश्विक स्वास्थ्य सहयोग, अंतर्राष्ट्रीय सुरक्षा और ऊर्जा नीति और आतंकवाद को खत्म करना और व्यापारिक मुद्दे की चर्चा की जाएगी। अब हम लोग देखते हैं जी सेवन को याद करने का ट्रिक। जीजा कई बार फ्रांस आए। जी से हो जाएगा जर्मनी, जा से जापान, क से कनाडा, ई से इटली, बा से ब्रिटेन, र से रूस, फ्र से फ्रांस, आय का ऐसे अमेरिका। 2014 में रूस बना निकल गया, जी एट था पहले, अब जी सेवन बन गया है। इसका होस्ट किया है इंग्लैंड इंग्लैंड ने, राजधानी लंदन है, करेंसी पाउंड स्टर्लिंग। ब्रिटेन और फ्रांस के बीच डोवर जल संधि है। स्कॉटलैंड के ग्लासगो में कॉप ट्वेंटी सिक्स का आयोजन किया जाना है। नेक्स्ट है, कौन सा अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा दुनिया का पहला स्मार्ट रीडिंग हवाई अड्डा बन गया है? Dubai international airport. संयुक्त अमर अरब अमीरात यूएई में प्रवेश करने वाला यहाँ से जाने वाले लोगों के लिए दुबई एयरपोर्ट पर आयरिस स्कैनर लगाए गए हैं। वैश्विक महामारी कोरोना वायरस ने लोगों के बीच संपर्क को कम करने का काम किया है। ऐसे में इस आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस टेक्नोलॉजी का प्रयोग कनेक्ट कॉन्टैक्टलेस टेक्नोलॉजी का प्रमोशन किया जा रहा है, जिसके ज़रिए अब कुछ ही सेकेंड में यात्री पासपोर्ट कंट्रोल काम पूरा करके फ्री हो जाते हैं। सरकार ने आयरिस डाटा को देश के फेशियल रिकग्निशन डाटाबेस के साथ जोड़ दिया है, जिससे यात्रियों को अब पहचान पत्र और बोर्डिंग पास की ज़रूरत नहीं पड़ने वाली है। यूएई का होगा अबू धाबी राजधानी है। विश्व का सबसे ऊँचा झूला शुरू किया गया। यूएई ने पहला मार्स मिशन लॉन्च किया होप। फेमिसिनो इंटरनेशनल एयरपोर्ट इटली का फाइव स्टार वाला दुनिया का पहला एयरपोर्ट बन गया है। कोची इंटरनेशनल एयरपोर्ट 100 परसेंट सौर ऊर्जा से संचालित विश्व का पहला एयरपोर्ट बन है। इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट भारत का पहला single use plastic free airport है। कोविड नाइन्टीन टेस्टिंग फैसिलिटीज़ प्रोवाइड करने वाला भी पहला एयरपोर्ट है। Dubai international airport IC Indian currency को एक्सेप्ट करने वाला विश्व का पहला एयरपोर्ट बन गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 2023 में पुरुषों की मुक्केबाजी विश्व चैंपियनशिप किस देश में आयोजित की जाएगी? तो उज्बेकिस्तान। ताशकंद इसकी राजधानी में आयोजन है और करेंसी उज्बेकिस्तानी सो में इंटरनेशनल बॉक्सिंग एसोसिएशन आइबा के अध्यक्ष उमर अमर केमलेव की ताशकंद के मेजबान शहर के रूप में की पुष्टि की गई। प्रतियोगिता में बाईसवें संस्करण में पहली बार उज्बेकिस्तान इसकी मेजबानी करेगा। उज्बेकिस्तान की सीमा कैस्पियन सागर से नहीं लगती। अरल सागर कजाकिस्तान उज्बेकिस्तान के मध्य में है। भारत और उज्बेकिस्तान के एक्सरसाइज दस्तक ली लूट ली टू है उत्तराखंड के रानीखेत में। नेक्स्ट है, किस राज्य में राज्यपाल विश्वभूषण हरिचंदन को वर्ष 2021 के लिए कलिंग रत्न पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो आंध्र प्रदेश। सरला साहित्य संसद द्वारा स्थापित पुरस्कार आदि कवि सरला दास को छह सौवीं जयंती और सरला साहित्य सम्मेलन के चालीसवें वार्षिक उत्सव के दौरान उन्हें प्रदान किया गया। मुख्यमंत्री जगन मोहन रेड्डी इसको चीफ मिनिस्टर अवार्ड से सम्मानित। अमरावती पच्चीसवां उत्तर न्यायालय उच्च न्यायालय में स्थापित किया गया है। Coringa bridal life sanctuary sorry पच्चीसवां उच्च न्यायालय स्थापित किया गया है। Coringa wild life sanctuary, Rajiv Gandhi national park, Parthi Parthi national park. Next है ease of doing business ranking में आंध्र प्रदेश टॉप पे रहा है। मध्य प्रदेश के बाद बिजली के क्षेत्र में सुधार करने वाला दूसरा राज्य है। जानवरों को एंबुलेंस सेवा शुरू करने की भारत का पहला राज्य। आंध्र प्रदेश के अनंतपुरम से लेकर दिल्ली के बीच किसान रेल चलाई गई। देश का बिहार पहला दिशा महिला पुलिस स्टेशन आंध्र प्रदेश में स्थापित। नेक्स्ट है ऑस्ट्रेलिया और कौन सा देश मिलकर फीफा महिला विश्व कप 2023 मेजबानी करेगा? तो न्यूजीलैंड। फीफा विश्व मैच न्यूजीलैंड में ऑकलैंड से खेला जाएगा, जबकि फाइनल मैच ऑस्ट्रेलिया में सिडनी में खेला जाएगा। इस विश्व कप में पहली बार बत्तीस टीमें भाग लेगी। राजधानी Wellington PM Jacinda Ardern New Zealand के कैबिनेट में शामिल होने वाली पहली महिला प्रियंका राधाकृष्णन है। ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड के बीच म्यांमार के साथ व्यापारिक संबंध समाप्त। FIFA federation international of the football association 1904 में स्थापना, हेडक्वार्टर ज्यूरिख स्विट्जरलैंड में है और अध्यक्ष ज्ञानी इन्फेंटिनो है। होस्ट ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड करेगा। पुरुषों का फीफा विश्व कप 2022 में 2026 में यूएसए और मैक्सिको और कनाडा करेगा, जबकि पुरुषों का होस्ट कतर करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस झील को असंरक्षित आर्द्र भूमि घोषित किया जाएगा? तो पूरा मंडल झील, डल झील, बुलर झील। बुलर झील भारत के मीठे पानी का झील है जो कि जम्मू कश्मीर में है। आर्द्र भूमि भारत में बयालीस है। जम्मू कश्मीर के पांच अन्य प्रसिद्ध झीलों के साथ श्रीनगर डल झील को संरक्षित आर्द्र भूमि घोषित किया गया किया जाएगा। संरक्षित आर्द्र भूमि घोषित किए जाने वाले अन्य झीलों में पूरा मंडल झील भी शामिल है, जिसे सांबा जिले में स्थापित स्थित छोटा काशी भी कहा जाता है। लद्दाख के सोकार झील, जम्मू कश्मीर के उपराज्यपाल मनोज कुमार सिन्हा, लद्दाख के उपराज्यपाल राधा कृष्ण माथुर, जम्मू कश्मीर गुलमर्ग में भारत का पहला इग्नू कैफे स्थापित किया जाएगा। मनोज सिन्हा जम्मू कश्मीर के जम्मू कश्मीर में तिहत्तर आयुष केंद्रों की उद्घाटन किया। जम्मू कश्मीर में पहली बार महिला आयोग के अध्यक्ष रेखा शर्मा महिला जन सुनवाई की स्थापना की। नेक्स्ट, हाल ही में भारत को किस देश से तीन राफेल फाइटर जेट्स का चौथा बैच मिला? तो फ्रांस।
फ्रांस से भारत को 36 राफेल खरीदेगा, जो 14 मिल चुका है। कंपनी फ्रांस की the salt elevation elevation company द्वारा डिजाइन। फ्रांस के कैपिटल सीन नदी पर पेरिस है। हेडक्वार्टर यूनेस्को का भी है। करेंसी यूरो है। राष्ट्रपति इमैनुअल मैक्रोन है। एक्सरसाइज शक्ति वरुण और गरुड़। स्पेन और फ्रांस के बीच का पर्वत पिरेनीस पर्वत है। फ्रांस और स्विट्जरलैंड के बीच जूरा पर्वत है। रूस एस फोर हंड्रेड मिसाइल खरीदेगा भारत। अमेरिका के साथ अपाचे हेलीकॉप्टर, बोइंग विमान और इजराइल बराक आठ मिसाइल भारत द्वारा खरीदा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, हाल ही में भारत सरकार ने किस महापुरुष की जयंती के मौके पर सार्वजनिक अवकाश घोषित किया है? तो डॉक्टर बी आर अंबेडकर. चौदह अप्रैल दो हज़ार इक्कीस को एक सौ तेईसवीं जयंती मनाएगा। ड्राफ्ट कमेटी के अध्यक्ष बी आर अंबेडकर थे। नेक्स्ट है, अगले पाँच वर्षों में दो हज़ार इक्कीस से छब्बीस के लिए नया मुद्रास्फीति लक्ष्य बैंड क्या है? तो चार प्रतिशत। दो हज़ार सोलह से इक्कीस में चार प्रतिशत था, प्लस माइनस दो था। मुद्रास्फीति का निर्धारण एमपीसी मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी करती है, आरबीआई के अंतर्गत कार्य करती है। एमपीसी 2016 में उर्जित पटेल द्वारा बनाई गई थी, जिसमें छह सदस्य होते हैं, आरबीआई के तीन सदस्य, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के तीन सदस्य। कार्य महंगाई का निर्धारण करना है। RBI central bank SBI HDFC bank को लोन देता है। लोन ब्याज दर को कम करते हैं। कमर्शियल बैंकों को पैसा दिया जाता है आरबीआई के द्वारा। बाजार में मांग ज़्यादा रहेगा तो आपूर्ति कम, महंगाई बढ़ेगी। मुद्रा ज़्यादा रहेगा तो मांग कम और मंदी की सिचुएशन हो जाएगी। आशा करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आए तो इसे लाइक करें, शेयर करें, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें और इसका पीडीएफ आप टेलीग्राम पे लेके ले सकते हैं, वहाँ पर प्रोवाइड किया जाएगा। और वीडियो को एक दो बार सुन लें ताकि आपका रिवीजन हो जाए और यहाँ से कोई क्वेश्चन एग्जाम में आए तो न छूटे। तो आज के लिए इतना है दोस्तों, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.